अस्सलाम वालेकुम, welcome back to mamashi's vlog। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। और यहाँ देखिए ये है फ़िश, मच्छी है, तो इसके फिलेट्स लेके आए थे हम लोग, फ़िश फिलेट्स। तो एक्चुअली फ़िश बिना बोनलेस के होके आया था, फिलेट्स होके आए थे, कटिंग नहीं हुआ था, तो मैं कटिंग कर ली थी। जो फ़िश फिंगर्स रहते ना वैसे वाले मैं कटिंग्स करी थी। एक्चुअली मैं बनाई हूँ फ़िश फिंगर फ्राई, तो इसलिए लंबे लंबे वाले मैं फ़िश फिलेट बना दी। ये है ऑफ किलो उतना fish finger fry, sorry fish fillets इतने ज़्यादा है हम लोगों को काफ़ी है चार लोगों के लिए। अगर कोई भी फोर मेंबर्स आप लोग आप लोग घर में है तो ऑफ किलो उतना फ़िश फिंगर फ्राइज आपको आराम से हो जाता। नमक अब देखिए अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। देखिए नमक टूना अगर आप लोग सी फ़िश ले रहे तो थोड़ा सा कम डालिए, रिवर फ़िश है तो अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। नेक्स्ट रात बारी आती है अदरक लहसुन का पेस्ट। मैं डाली हूँ यहाँ पर आधा टेबल स्पून उतना अदरक टेबल स्पून, पाव टेबल स्पून हल्दी पाउडर। वही मसाले पड़ते, कुछ ज़्यादा मसाले नहीं लगते। हर चिकन में हो, मटन में हो, फ़िश में हो, कोई भी हो तो वही मसाले, पर तरीक़ा अलग रहता। कुछ लोगों का अलग बनाने का तरीक़ा था, कुछ लोगों का अलग। चलिए यहाँ पर मैं डालती हूँ रेड चिली पाउडर एक टेबल स्पून भर के। आधा किलो फ़िश है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा हो जाता अगर हम लोग अभी ज़्यादा लाल मिर्ची का पाउडर डाल देते। आधा एक टेबल स्पून भर के ज़्यादा अच्छे। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला। देखिए गरम मसाला अगर आप लोग खाना चाह रहे तो डाल सकते, नहीं तो स्किप कर सकते, बट ट्राई कीजिए, डालने की कोशिश कीजिए। थोड़ा सा धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून धनिया का पाउडर। गरम मसाले में भी ऑलरेडी धनिया का पाउडर रहता, बट घर में बना सो तो गरम मसाले में धनिया धनिया नहीं रहते। मैं बन जो मैं बनाती हूँ स्पेशली उसमें धनिया का पाउडर नहीं रहता। जो बाहर वाले लेते बाज़ार वाले तो उसमें धनिया का पाउडर रहता। अब यहाँ पर मैं डाली हूँ पाव टेबल स्पून उतना काली मिर्ची का पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर। काली मिर्ची बोलते हैं ना हम लोग, काली मिर्ची ही बोलते हैं उसको, या ब्लैक पेपर पाउडर उतना पाव टेबल स्पून। अब चलिए ज़्यादा भी ब्लैक पेपर डाल सकते हैं, बट मैं ऑलरेडी मैं मिर्ची बहुत डाली। यहाँ पर थोड़ा सा और ज़ीरा पाउडर, पाव टेबल स्पून उतना ज़ीरा पाउडर। चलिए और नेक्स्ट क्या आइटम रहता है इसमें मेन इंग्रेडिएंट मैं डालती हूँ यहाँ पर कसूरी मेथी। कसूरी मेथी मुझे ये फ़िश फॉर फिंगर फ्लेट्स में बहुत पसंद रहता। ये कसूरी मेथी डालने से मैं एक आपको टिप भी बोलूँगी, क्या है मालूम, जैसे हम लोग टेस्टिंग सॉल्ट डालते हैं ना हर पकवान में, जो अजीनोमोटो बोलते हैं, वो वाला काम करता हम लोग अगर ये कसूरी मेथी डाले तो वो वाला काम करता हर पकवान में। आप लोग देखिए, ट्राई कीजिए, आप कभी भी खाई नहीं जाता, आप लोगों को कम खाया जाता, तो ये एक टिप भी बोल सकते हैं और मज़े भी आ जाता, आपको टेस्ट एनहांस भी करता। चलिए अब अच्छे से इनको मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा नींबू डाल देंगे बाद में, पहले मिक्स कर लेंगे। शायद मैं डाल चुकी, बातों बातों में देखी भी नहीं। तो जल्दी से जब तक मैं मिक्स करती रहती हूँ, जल्दी से जाइए मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। जो पहली बार देख रहे प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाकर देखिए। चलिए यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर अब डाल रही हूँ नींबू। मैं मैं बोली ना मिक्स करने के बाद डालती हूँ, फिर मुझे डाउट आया डाल दी क्या बोल के नहीं डाली थी। चलो यहाँ पर नींबू भी निचड़ लिए, हो गया नींबू का काम भी। देखिए नींबू हर पकवान में जाता है, जैसा ऐसे frying item, deep fry items, non veg जो भी बनाते हैं ना हम लोग, उसमें जाता जाता। प्लीज़ आप लोग कल का वीडियो नहीं देखे क्या, अचार वाला प्लीज़ नहीं देखे तो जाके प्लीज़ देखिए। आपको आम का अचार साउथ इंडियन स्टाइल में कैसा डालना क्या है आपको मैं बता चुकी हूँ उसमें। चलिए ये हो गया मेरा मैरिनेशन कंप्लीट। एक ऑफ एन आवर तक मैं रखी हूँ, ज़्यादा नहीं। अब हाफ एन आवर के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो टेबल स्पून भर के, दो या तीन टेबल स्पून अराउंड, उतना ज़्यादा नहीं। कॉर्नफ्लोर नहीं, मैदे का आटा और कॉर्नफ्लोर दो मिला के तीन चार टेबल स्पून मेरे हो गए थे वो दो और एक, एक टेबल स्पून भर के कॉर्नफ्लोर, तीन टेबल स्पून भर के मैदे का आटा। अब अच्छे से इनको मिक्स करेंगे। अब अगर आप लोग थोड़ा सा क्रिस्पी चाह रहे तो थोड़ा सा चावल का आटा डालते हैं, बट मैं चावल का आटा नहीं डालती हूँ यहाँ पर। क्यों बोलते मैं कोटिंग करना है ब्रेड क्रम्ब से। अगर ऐसे ही खाना है तो उसमें चावल का आटा डाल सकते। कुछ लोग हैं इसमें अंडा भी डालते, बट मैं अंडा अवॉइड करती हूँ। क्यों मतलब फ़िश भी गर्मी है, गर्मी के दिनों में अगर अंडा डाल दिया तो और भी गर्मी हो जाती। चलिए ये ब्रेड क्रम्स मैं घर में बना ली थी। दो ब्रेड लेके मैं दो या तीन ब्रेड लेके अच्छे से मिक्सी में मिक्सी में पीस लेके उसके बाद फिर थोड़ा सा थोड़ा सा गरम सेक ली थी ब्रेड को, तो वो बन गया मेरा घर में ही ब्रेड क्रम्स। चलिए इसको कोटिंग कर लेते हैं, आपको सबको मालूम ही है। अब क्या है उस मैं कुछ भी इसमें मैदे के आटे में डिप नहीं कर रही हूँ, डायरेक्ट ले रही हूँ, ब्रेड को कोटिंग कर रही हूँ और एक साइड में कर रही हूँ। अगर आप लोग ब्रेडिंग करना है, दो तीन रकम से ब्रेडिंग्स करना है, वो वाला भी टेक्निक है, बट मैं सिंपल सा टेक्निक में आज यूज़ कर रही हूँ। एक मैदे का स्लरी बना लीजिए, या एक स्लरी भी एक का भी बना ले सकते हैं आप लोग, उसमें डिप कर सकते हैं। फिर मैदे में आप लोग डिप कर सकते हैं, फिर वहाँ ये क्या बोलते हैं इसको ब्रेड क्रम में डब। चलिए यहाँ पर मेरा fish finger finger fish fillet तैयार हो गए हैं। अब इसको डीप फ्राई करते हैं। देखिए डीप फ्राई करने में आप लोग फ़िश को ना हमेशा एक छोटी सी कढ़ाई में लेने की कोशिश कीजिए। अगर बड़ी सी कढ़ाई में लेकर बहुत सारा तेल डाल दिए तो तेल बहुत ज़्यादा वेस्ट भी हो जाता है। नेक्स्ट यूज़ में हम लोग यूज़ भी नहीं करते वो तेल को। क्यों बोले तो fish fish की पास बहुत जगह वो तेल पूरा हो जाता है, fish की स्मेल बहुत लोगों को पसंद भी नहीं आती और वो ऑयल हम लोग यूज़ भी नहीं करते दूसरे पकवान में। तो इसलिए मैं हमेशा ना तेल को थोड़ा सा कम मिर्च रख के तलने की कोशिश करती हूँ ताकि मैं नेक्स्ट यूज़ में ना आए, वो ही उसमें ही बस मतलब ख़त्म हो जाए वो तेल और बचा तो भी थोड़ा थोड़ा तो हम इसको फेंक सकते बट ज़्यादा वाले डीप फ्राई हम लोग ज़्यादा तेल में नहीं करते। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह फ़िश फिंगर्स तैयार हो गए थे। आप भी टेस्ट कीजिए मेरी तो मतलब बनाने की कोशिश कीजिए जैसे मैं बना चुकी थी। ये ये देखिए मेरे फ़िश फिंगर फिलेट्स तैयार हो गए। आप किसी के साथ भी बना के खा खा किसी के साथ भी खा सकते हैं, ऐसे स्नैक्स में भी खा सकते हैं, कोई चावल के साथ साइड डिश भी खा सकते हैं। चलो मैं चलती हूँ। सब्सक्राइब करते ही जाना और लाइक कर देना और कमेंट भी करना। अल्लाह हाफिज़।